आखीर आत्महत्या करने की वज़ा क्या थी? सुशान्द इतना डिप्रेशन में थे कि उन्हें मौद को गले लगाना सही समझा छे महीने में उसके हाथ से सारी फिल्मे निकल गई थी आज बॉलिवूड के दिगच अफसोज साहिर कर रहे है बॉलिवूड अभी नेता सुशान्द सिंग राजपूत की खुदखुशी की खबर ने फिल्म इंडस्ट्रिस को हैरान कर दिया है हमेशा हस्ते हुए चेहरे के पीछे का दर्ध कोई नहीं समझ पाया सुशान्द अपनी दौलत, शौरत, सब कुछ छोड़ चले गए है निश्टूर्था को एक बार फिर उजाकर कर दिया है उन्होंने टूइट कर लिखा छिचोरे हिट होने के बाद सुशान्द सिंग राजपूत ने साथ फिल्में साइन की थी छे महीने में उसके हाथ से सारी फिल्में निकल गई थी क्योंकि फिल्म इंडेस्ट्री की निश्टूर्था एक अलग लेवल पर काम करती है इसी निश्टूर्था ने एक प्रतिभावन कलाकार को मार डाला सुशान्द ने अपने एक इंटर्व्यू में बताया कि बॉलिवूड के कई दिगच उन्हें अपनी पार्टी में शामिल नहीं करते हैं इंडेस्ट्री में उनका कोई दोस नहीं है ना ही कोई उन्हें यहां काम करने देता है मगर आज उनकी मौत पर सब अफसोस जाहिर कर रहे है इंडेस्ट्री के दोगले रवये पर एक्टर निखिल दुवेदी ने अपने टूइट में लिखा कई बार फिर्म इंडेस्ट्री के धोरेपन मेरे सर के उपर से जाते हैं आज बॉलिवूड के दिगच अफसोस जाहिर कर रहे है कि उन्हें सुषान के संपर्क में रहना चाहिए था उन्हें समझना चाहिए था कॉम ओन आप उससे संपर्क में नहीं थे क्योंकि उसका करियर डुबा हुआ था क्या आज आज आप इमरान खान, अभे दियोल और बाकियों के संपर्क में है नहीं लेकिन आप उनसे संपर्ख में थे जब वो करियर में अच्छा कर रहे थे आपको बता दे कि सुशान 6 महिने से इतने डिप्रेशन में थे कि किसी ने नहीं सोचा था कि वो इतना बड़ा कदम उठा लेंगे साथ ही पुलिस अब जाच में लगी हुई है कि आखीर आत्महत्या करने की वज़ा क्या थी ताजा तरी खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना न भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें